सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों, सबसे पहले हम अपनी Hindi व्याकरण की पुस्तक में विलोम शब्द का अभ्यास करेंगे। बच्चों, अपनी पुस्तक निकालिए और मेरे साथ साथ अभ्यास को भरिए। बच्चों, देखते हैं आपने इस पाठ से क्या सीखा है। प्रश्न है, निम्न वाक्यों को रेखांकित शब्दों के विलोम शब्द से पूरा कीजिए। प्रश्न एक, मैं बाहर खेल रहा था, मेरी माँ ने मुझे डैश बुला लिया। बच्चों, इस प्रश्न में बाहर शब्द को रेखांकित किया गया है। हमें बाहर शब्द का विलोम शब्द लिखना है। बाहर शब्द का विलोम शब्द होता है अंदर। प्रश्न दो, हम मेले में सुबह से डैश तक घूमते रहे। बच्चों, इसमें सुबह शब्द को रेखांकित किया गया है। सुबह का विलोम शब्द होता है शाम। अगला प्रश्न, गर्म दूध पीने के बाद डैश शरबत नहीं पीना चाहिए। बच्चों, इसमें गर्म शब्द को रेखांकित किया गया है। गर्म शब्द का विलोम शब्द होता है ठंडा। बच्चों, प्रश्न एक अपनी पुस्तक में पूरा कर लीजिए। आओ बच्चों, अब हम अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न है, निम्न शब्दों का उनके विलोम शब्दों से मिलान कीजिए। बच्चों, इसमें कुछ शब्द दिए गए हैं, हमें उनका सही विलोम शब्द से मिलान करवाना है। छोटा, छोटा का विलोम होता है बड़ा। गर्मी, सर्दी। मोटा, पतला। बच्चों, इस प्रकार आपने यह कार्य अपनी Hindi व्याकरण की पुस्तक में करना है। आओ बच्चों, अब हम अगला प्रश्न करते हैं।
प्रश्न है, सही विकल्पों का चयन करके उन पर टिक का चिन्ह लगाएँ। पहला प्रश्न है, अमीर शब्द का विलोम है। विकल्प इस प्रकार हैं, भिखारी, गरीब या दीन। अमीर शब्द का विलोम शब्द होता है गरीब। प्रश्न दो, सुबह का विलोम है। विकल्प है शाम, रात या संध्या। सुबह का विलोम शब्द होता है शाम। बच्चों, इस प्रकार आपने यह कार्य अपनी Hindi व्याकरण की पुस्तक में करना है।